चलिए, आप लोग जो हैं क्वेश्चन नंबर ये सब पूछ रहे हैं कि यहाँ से यहाँ तक बता दीजिए सर। चलिए बता देते हैं। चलिए सबसे पहले आते हैं थर्टी वन में, है ना। उसका डायग्राम जो है उसको पहले बना लेते हैं। देखिए गौर से समझिएगा, यहाँ एक आपका इस तरह से ऑब्जेक्ट है, फिर आपका एक रोड है, उस रोड पर देखिए फिर एक आपका इस तरह से पुल्ली लटका हुआ है, पुल्ली को फिर फिक्स्ड कर दिया गया है यहाँ पर, और फिर यहाँ पर वन केजी का एक ब्लॉक लटका हुआ, वन केजी का मात्र है, और इधर जो है आपका फोर केजी का ब्लॉक है, ऐसा क्वेश्चन में दे रहा है। क्वेश्चन में और भी इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, उसको लिख देख रहे हैं। कहता है the system is release from rest and block of mass one KG found to have a speed of 0.3 meter per second after it descending through 1 meter. System को रेस्ट से चालू किया गया, यानी इनिशियल वेलोसिटी जो है, मतलब सिस्टम रेस्ट से स्टार्ट हुआ है, तो इनिशियल वेलोसिटी दोनों ब्लॉक का क्या हो गया, जीरो हो गया। Initial velocity of both block, both block is zero, ये क्वेश्चन में दिया है, ऐसा नहीं कि हम अपने मन से लिख रहे हैं। इनिशियल वेलोसिटी दोनों का जीरो है। कहता है यहाँ से स्टार्ट हुआ है और ये एक मीटर नीचे चला गया, ये डिसेंड कर गया एक मीटर नीचे। ये डिस्टेंस जो कवर किया एक्स बराबर वन मीटर तय किया। तब कहता है इस ब्लॉक का उस समय स्पीड जो हो गया फाइनल वाला वो हो गया है 0.3 मीटर पर सेकेंड। कितना हो गया, 0.3 मीटर पर सेकेंड हो गया है। बात समझ लीजिए, इंफॉर्मेशन अभी लिख रहे हैं, अभी कुछ कर नहीं रहे हैं हम। Find coefficient of friction between the block and the table, और इंफॉर्मेशन में कुछ नहीं दिया है, आप भी क्वेश्चन एक बार पढ़ लीजिए। कहता है तब यहाँ पर रफ सरफेस है उसका म्यू का वैल्यू क्या होगा ये बताइए। गौर से समझ लीजिए, है ना। उसके बाद हम आपसे डिस्कशन तो कर ही रहे हैं। क्वेश्चन बहुत ही आसान है, है ना, देख लीजिए ध्यान से। आपको ये एक मीटर जाने के कारण इसका स्पीड इतना हो गया तो ये भी तो स्पीड होगा। चलिए तो हम बताते हैं कि आप कहाँ कहाँ कंफ्यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहला कंफ्यूजन ये है, अगर यह रस्सी एक मीटर नीचे गया तो ये जो धागा इधर से इधर ऐसे गया हुआ है वो धागा इधर से एक मीटर नीचे आ जाएगा और फिर इधर से भी एक मीटर है, यानी कि फाइनल सिचुएशन का डायग्राम हम अगर यहाँ बनाएँ तो एक मीटर धागा ये भी और एक मीटर धागा ये भी, यहाँ ये ब्लॉक एक मीटर गया तो इसको दो मीटर धागा का जरूरत है, इधर से धागा फिक्स्ड है तो ये ब्लॉक को मजबूरी में जाना पड़ेगा दो मीटर।
याद कर लीजिए, उसके साथ मजबूरी बंध गया कि अब वही सिर्फ फिसलेगा। दूसरी बात, जब डिस्टेंस दुगना है तो इसका स्पीड भी दुगना होगा। ये जो इधर भागेगा फाइनल स्पीड एक मिनट के बाद इसका दुगना हो जाएगा 0.6 मीटर पर सेकेंड। ये सब बात अपने से समझना है, दिमाग लगा के समझना है। इतना अगर समझ में आ गया तो अब बाई कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लिखते हैं। देखिए हम पहले लिख देते हैं बाई कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। ऐसा कंफ्यूज मत कीजिए कि हम टोटल मैकेनिकल एनर्जी का कंजर्वेशन लगा रहे हैं, ये कंफ्यूजन मत रखिएगा। बाई कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लिखे हैं, एनर्जी के कंजर्वेशन प्रिंसिपल से। देखिए <clears throat> ये जो सारा घटना घटित हुआ वो क्यों हुआ? क्योंकि ये ब्लॉक नीचे गया, ये ब्लॉक नीचे गया एक मीटर से, तो आप लिख सकते हैं decrease in potential energy of one KG block, one KG block, इसका पोटेंशियल एनर्जी जो घट गया वह एनर्जी कहाँ कहाँ गया, किस फॉर्म में चला गया। तो सबसे पहले इसका स्पीड बढ़ाया, मतलब ये जो एनर्जी घटा वो कहाँ कहाँ गया, तो increase, increase in kinetic energy of one KG and two KG block. शुद्ध भाषा लिख रहे हैं, देख लीजिए। इसका जो पोटेंशियल एनर्जी घटा वह एनर्जी इसके काइनेटिक में चला गया, इसके पोटेंशियल में चला गया, सॉरी काइनेटिक में चला गया, इसका भी काइनेटिक में चला गया। दूसरा, कुछ एनर्जी तो फ्रिक्शन के द्वारा भी वर्क डन हुआ होगा, plus work by friction, short में लिखा हुआ है वर्क बाय फ्रिक्शन। देखिए बात को समझिए, हम कुछ नहीं लिखे हैं, हम ये कहें कि ब्लॉक गया एक मीटर नीचे, उसके कारण इसका एनर्जी घट गया, तो एनर्जी कहाँ गया, तो एनर्जी इसके काइनेटिक में गया, इसके काइनेटिक में गया, और कुछ वर्क डन बाय फ्रिक्शन में चला गया। तो ये कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी है, ऊर्जा का रूपांतरण है, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चला गया। आया बात समझ में? मतलब पोटेंशियल एनर्जी जो एनर्जी घटा हुआ कहाँ गया, इसके काइनेटिक, उसके काइनेटिक, वर्क डन बाय फ्रिक्शन में चला गया, और तो कहीं गया नहीं। ये भी एनर्जी कंजर्वेशन रूल है।
अब देखिए कैलकुलेशन की बारी है, तो इसका पहले ही डिक्रीज लिख दिए, इसलिए माइनस साइन ये सब मत लीजिएगा, सिर्फ एनर्जी को प्लस में लेके बनाइएगा। तो एमजीएच नीचे गया तो वन केजी का ब्लॉक है, तो वन केजी जी और हाइट भी वन मीटर गया नीचे ही, एम जी एच, इतना ही लॉस हुआ। इसका इसका काइनेटिक आ गया उसके बदले हाफ वन के जी इंटू वेलोसिटी का स्क्वायर, वेलोसिटी कितना जीरो पॉइंट थ्री का होल स्क्वायर प्लस इसका काइनेटिक एनर्जी, तो हाफ एम वेलोसिटी का square plus work done by friction. तो देखिए हॉरिजॉन्टल, अब यहाँ पर ये मत कहिए सर एफबीडी बनाइए और फ्रिक्शन फोर्स हमको निकाल के दिखाइए कि कैसे निकलता है, वो आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत है, ठीक है। अब ऐसा मत कहिए कि यहाँ भी हमको निकाल के दिखाइए, तो यहाँ पर हमको तो याद है कि friction force mu M G होगा, हॉरिजॉन्टल पर नॉर्मल एम जी होता है, इसलिए friction force mu M G होगा। और इसका डिस्प्लेसमेंट दो मीटर दिया हुआ है, तो म्यू निकालना है, एम चार के जी और जी और डिस्प्लेसमेंट दो मीटर। देखिए अगर आपको कोई कष्ट है तो बतलाइए, और नहीं तो हमको तो कोई कष्ट नहीं है, क्योंकि ये दस हो जाएगा, इसको इधर लाके माइनस करेंगे तो zero point zero nine by two हो जाएगा, और इसको जब इधर लाइएगा तो ये दो हो जाएगा और छत्तीस हो जाएगा, तो यानी बहत्तर हो जाएगा, ठीक है। जीरो पॉइंट सेवन माइनस में ये भी हो जाएगा क्योंकि इस पार ला रहे हैं सबको, minus zero point seven two हो जाएगा। देख लीजिए ध्यान से, दो हो गया और छत्तीस और दूना बहत्तर इक्वल टू, देखिए चार दूनी आठ हो गया, आठ गुने दस आई इंटू म्यू हो गया। अब देखिए यहाँ से म्यू बराबर जब निकालिएगा तो ऊपर वाला टर्म को पहले लिख लीजिए, है ना। देखिए इसको काटिएगा तो यहाँ से आ जाएगा zero point zero four five आ जाएगा, एक ही कट गया, ये दोनों जोड़ करके दस में घटाना पड़ेगा। तो देखिए ये पांच आ जाएगा, ये चार और दो छह हो गया, ये सात हो गया और ऐसा हो गया, और ये अस्सी हो गया। देख लीजिए ध्यान से। अब उसके बाद अगर इसको घटाइएगा तो आएगा आपका फाइव और थ्री और टू और नाइन बाई एट्टी होगा। अब म्यू का वैल्यू लिखिएगा तो एट से डिवाइड कीजिए, तो देखिए एक तो पॉइंट नाइन पहले से था तो होगा जीरो पॉइंट वन वन फाइव आपका आंसर। देख लीजिए, बात समझ लीजिए, एग्जैक्ट सॉल्यूशन करके दिखला दिए हैं, है ना। अब अगर आप लोग को कोई कष्ट है तो हमसे डिस्कशन कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि हाँ, लेकिन डाउट पूछिएगा, ये मत कहिए कि सर फिर से बता दीजिए, फिर से अलग कहानी नहीं, डाउट पूछ सकते हैं आपको क्या कष्ट है जो, मतलब बार बार पढ़िए, समझ गया ना। यहाँ पर सब कुछ बहुत आसान है, बशर्ते कि क्वेश्चन पढ़ने के बाद डायग्राम और लैंग्वेज आपको अपने से बन जाना चाहिए। और वह हिंदी अंग्रेजी का खेल जो है ना, आपको तभी समझ में आएगा जब एक एक क्वेश्चन को पांच बार दस बार पढ़ेंगे, है ना। इस फिजिक्स में रटना नहीं होता है, कोई चीजों को समझना होता है। रटने का काम बहुत कम, दस परसेंट, फार्मूला वगैरह, थोड़ा कंसेप्ट वगैरह, उससे ज्यादा कुछ नहीं। और आपको लगता है कि एस सी वर्मा बहुत भारी प्रॉब्लम है, ये कंसेप्चुअल प्रॉब्लम है, भारी नहीं है कोई। देखते हैं एक लाइन में बन गया।
हेलो सर।
हेलो नहीं, हेलो नहीं, क्वेश्चन
हाँ हाँ सर एक क्वेश्चन है। आज जैसे हम लोग साइन कन्वेंशन में decrease in potential energy minus ले सकते हैं ना?
पहले लिख दिए हैं, पहले लिख दिए थे डिग्री, तो माइनस क्यों लेंगे, पहले हम बोल चुके हैं उस बात को। चलिए अगला क्वेश्चन बतलाते हैं, ध्यान से समझिएगा, समझते रहिएगा तब कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, इधर उधर कीजिएगा, नाश्ता कीजिएगा, सुतिएगा, कभी इधर जाइएगा, तब तो कष्ट होगा ही, बस सोच लीजिए। देखिए थर्टी टू नंबर क्वेश्चन को समझ जाइए, सॉल्यूशन आपके हाथ में है। देखिए थर्टी टू नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है block of mass hundred gram moved with a speed of five metre per second at highest point of a close circular tube. Close circular tube है और वर्टिकल रखा हुआ है, मतलब एक ट्यूब ले लीजिए, ऐसा है ट्यूब है, ऐसा ट्यूब तो ये बना नहीं तो सर्किल बन गया, तो ट्यूब बनाइएगा तो एगो और कम से कम लाइन खींचिएगा चारों तरफ इस तरह से। और ये ट्यूब जो है आपका वर्टिकल रखा हुआ है, मतलब इसका सेंटर है, ठीक है। ये ट्यूब जो है वर्टिकल रखा, देखिए फिगर नहीं दिया, आपने से बनाना है। कहता है इसकी रेडियस जो है दस सेंटीमीटर, इसका ट्यूब का जो रेडियस है ना वो दस सेंटीमीटर दिया हुआ है ट्यूब का रेडियस। फिर क्वेश्चन में कहता है cross section of the tube is such that block just fit in it. इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया इस तरह से है कि इसमें जस्ट ऑब्जेक्ट फिट किया है, मतलब ना ज्यादा टाइट है ना ज्यादा लूज है, फिट कर गया, हम नहीं कहते हैं फिटिंग हो गया, उसी तरह से फिटिंग हो गया इसमें।
कहता है एकदम वर्टिकल पोजीशन, ये टॉप पोजीशन है, ये टॉप वाला है, एकदम वर्टिकल वाला है। वहाँ पर इस ब्लॉक का जो स्पीड है, यहाँ पर इनिशियल स्पीड पाँच मीटर पर सेकेंड है, ऐसा क्वेश्चन में लिख रहा है, देख लीजिए। और मास जो इसका है, मास ऑफ़ ब्लॉक जो है, यानी मास ऑफ़ ऑब्जेक्ट जो है, वो आपका दिया हुआ है हंड्रेड ग्राम दिया हुआ है, यानी zero point one K G. Hundred gram तो हम लिखेंगे ही नहीं है। The block makes regular oscillation inside tube and finally stop at the lower point. Find work done by tube on the block during the process. Question देखिए, समझिए, क्वेश्चन बहुत ही सिंपल कह रहा है, कह रहा है ना ये सेरेब्रल ऑसिलेशन किया, ऑसिलेशन मतलब चक्कर होता है, टू एंड फ्रो मोशन, मतलब इसको धक्का दिए तो ऐसे घूमने लगा ये स्पीड से, और छोड़ दिए, और ये ट्यूब जो है ना पारदर्शी है, ट्रांसपेरेंट है, आपको दिख रहा है। अच्छा ये बताइए, अगर ये सारा सिस्टम स्मूथ रहता, ट्यूब जो है इस ब्लॉक को कोई अपोज नहीं करता मोशन में, मान लेते हैं इस क्वेश्चन का पार्ट नहीं है, अगर ये स्मूथ रहता और इस ब्लॉक पर ट्यूब के द्वारा कोई अपोजिंग फोर्स नहीं लगता, तो अनंत समय के लिए, मतलब इन्फिनाइट टाइम तक ये सर्कुलर मोशन में ही रह जाता, क्योंकि एनर्जी का लॉस नहीं होता। लेकिन कह रहा है ट्यूब के द्वारा, मतलब ये ट्यूब के द्वारा इस ब्लॉक पर कितना वर्क डन हुआ, कब? जब सेरेब्रल ऑसिलेशन करते करते धीरे धीरे फिर ऐसे ऐसे करने लगा होगा, और धीरे धीरे यहाँ पर आके रुक गया, यहाँ पर ब्लॉक जो है रेस्ट में आ गया, फाइनल वेलोसिटी यहाँ पर जीरो हो गया। तो अब कहता है ट्यूब के द्वारा इस पर कितना वर्क डन हुआ, तो ट्यूब कोई वर्क डन करेगा क्या? ट्यूब जो है इसके मोशन को अपोज करेगा, इसका मतलब इसके अंदर फ्रिक्शन है। कौन है? फ्रिक्शन है। अब छुपा के दिया है आपको, लिखेगा थोड़ी कि फ्रिक्शन फोर्स के द्वारा वर्क डन निकालिए, वो कह रहा है ट्यूब के द्वारा ब्लॉक पर वर्क डन बताइए। तो यहाँ भी देखिए दसवां क्लास और आठवां क्लास और नौवां क्लास में जो पढ़े हैं ना एनर्जी कंजर्वेशन, वही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाई कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, इसमें साइन कन्वेंशन यूज नहीं होता है, याद रखिएगा। By conservation, by conservation of energy, sign convention दिमाग में और सॉल्यूशन अलग तरह से। By conservation of energy, energy के कंजर्वेशन से चलिए, ऊर्जा का रूपांतरण होगा एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में। देखिए हम फ्रेम ऑफ रेफरेंस, मतलब जहाँ से हम स्टडी कर रहे हैं, ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस कहलाता है। फ्रेम, छोड़िए उतना लंबा टर्म लिखने की जरूरत नहीं है, लिख दीजिए कि ग्राउंड है बस, है ना। फ्रेम ऑफ रेफरेंस जहाँ से आप स्टडी कर रहे हैं, और यहाँ का हाइट आप जीरो माने हैं, तो देखिए यहाँ का हाइट है, मतलब ये ब्लॉक अभी यहाँ पर है तो इसके पास काइनेटिक है, पोटेंशियल भी है। लेकिन चक्कर मारते मारते जब यहाँ रुक जाएगा तो पोटेंशियल भी लॉस हो जाएगा, क्योंकि हाइट घट गया और काइनेटिक का भी लॉस हो गया। और लॉस करवाया कौन? तो इसके अंदर जो फ्रिक्शन है ट्यूब के अंदर, वही उसको रोक रहा होगा, मोशन करने नहीं दे रहा होगा, है ना? बाय फोर्सली घूम रहा होगा, धीरे धीरे रुक जाएगा। तो क्वेश्चन में अब बाय कंजर्वेशन ऑफ़ एनर्जी में क्या लिखेंगे? Work by tube on block यानी ऑब्जेक्ट, मतलब ट्यूब के द्वारा ऑब्जेक्ट पर कितना वर्क डन हुआ, तो इक्वल टू काम कितना किया वो, इसके काइनेटिक एनर्जी को भी घटा दिया, मतलब घूम रहा था उसको रोक दिया, इसके पोटेंशियल को भी डिक्रीज कर दिया, यानी लिखिएगा डिक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी अब प्लस काइनेटिक एनर्जी। देखिए कितना सस्ता सोल्यूशन है, एक लाइन का सोल्यूशन था, कहानी खत्म, है ना। अब वर्क डन जो निकालना है तो सीधा सीधा आप क्या लिखिएगा, पोटेंशियल एनर्जी का लॉस, तो एमजीएच लॉस लिखा हुआ इसलिए माइनस साइन मत लीजिएगा, लॉस लिखा हुआ इसलिए हाफ एम बी स्क्वायर सीधा, ऐसा नहीं कि अब दिमाग लाते रहिए ज्यादा। तो देखिए m है zero point one into ten into height कितना सेंटीमीटर, दस दूनी बीस सेंटीमीटर, zero point two, half है, मास है जीरो पॉइंट वन है, देख लीजिए ध्यान से, स्पीड जो था पांच का स्क्वायर था, गुना भाग कीजिए, आपका आंसर जो है वो आपके सामने है। एमजीएच कीजिएगा तो देख लीजिए कितना आ जाएगा, पॉइंट टू रह जाएगा यहाँ पर, और प्लस इधर से जब कीजिएगा तो पच्चीस बटा दो यानी बारह दशमलव पांच यानी वन पॉइंट टू फाइव, यानी कि वर्क जो हो गया zero point sorry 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 one point four five joule का वर्क डन हो गया। जब हम जी का मान दस लिए हैं तब ऐसा बात आया है। कब आया है? जब जी का मान हम दस लिए हैं तब, ठीक है। तो इसमें भी आप लोग डाउट पूछ, डाउट पूछना है, ये नहीं कि सर उल्टा पुल्टा बात नहीं पूछना है, जो आपको कष्ट है क्वेश्चन के हिसाब से पूछिए, आगे पीछे नहीं, है ना। देखिए यहाँ पर आंसर में माइनस साइन दिया हुआ है, minus one point four five. देखिए कभी आंसर में प्लस दिया रहता है, कभी माइनस दिया रहता है, तो हम बोले ना साइन का अनुसार दिमाग में रखिए और ऑप्शन के अनुसार टिक मारिएगा। यहाँ माइनस नहीं होगा। देखिए work done by tube on the object decrease पहले दोनों में लिखा दिए हैं, तो डिक्रीज में माइनस साइन होता है, हम माइनस लेके नहीं निकाले थे, हम मैग्नीट्यूड निकाले थे। अब ऑप्शन में बाई फोर्स देगा माइनस, तो हम माइनस लिखेंगे, क्योंकि अपोजिंग फोर्स देखते हैं पहले लिखे हैं डिक्रीज डिक्रीज, इसलिए आंसर आपको जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में टिक करना है ना, वो आंसर आपको अपने हिसाब से, कभी आंसर में प्लस माइनस देगा कभी नहीं देगा, तो आपको वहाँ पर पहले न्यूमेरिकल वैल्यू इस तरह से निकाल लीजिए। अब ऑप्शन में माइनस चारों में दिया हुआ है या एक में दिया हुआ है तो माइनस वाला ऑप्शन सही जाएगा, क्योंकि यहाँ अपोजिंग फोर्स के द्वारा वर्क डन हुआ है, एनर्जी घटा है दोनों ही केस में, और डिक्रीज के केस में माइनस होता है। इसलिए आंसर अगर मिलाना है तो लिख दीजिएगा वर्क बराबर वर्क डन बराबर क्या लिख दीजिएगा भाई, minus one point four five joule exact solution आया है, देख लीजिए कोई न्यूमेरिकल वैल्यू में इधर उधर चेंजिंग नहीं आया है। बात समझ लीजिए, किन्हीं को डाउट है तो बोलिए, नहीं तो फिर हम आगे बढ़ेंगे। चलिए मैं अगला क्वेश्चन चौंतीस नंबर की बात करता हूँ, थर्टी फोर नंबर की बात करता हूँ। देखिए सारा क्वेश्चन आसान है, आपको लगता है भारी है ना, देख रहे हैं एक एक लाइन हम तो आपको उतना लिख रहे हैं, हम कंपटीशन एग्जाम में बैठे रहेंगे तो क्या करेंगे बताइए। तो लैंग्वेज वो ना लिखेंगे कि वर्क डन बाई ट्यूब, सीधा लिखेंगे अच्छा लॉस हुआ तो एम जी एच, लॉस हुआ तो हाफ एम एच का, दोनों को जोड़ जाके कहानी खत्म एक लाइन में। इसलिए वर्क पावर एनर्जी के बाद क्वेश्चन बहुत छोटा होता है, लेकिन आपको दिमाग लगाना रहेगा। देखिए यानी कि सोचना होगा पहले बैठ करके घर पर। Thirty four number, A small block of mass 200 gram is kept at a top of a frictionless incline which is 10 meter long and 3.2 meter height. How much work was required? अच्छा, a small block of mass kept on a top of frictionless incline which is 10 meter long and 3.2 meter height. यानी क्वेश्चन में जब सब लिखिए दिया तो हमको टेंशन क्या है ये बताइए। ये हाइट 3.2 मीटर लिख दिया है, इंक्लाइनेशन का लाइन जो दिया है 10 मीटर है, ऐसा क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि ये इंक्लाइन प्लेन की लंबाई 10 मीटर है। कहता है इसका मास जो दिया हुआ है, मास एम जो दिया हुआ है 200 ग्राम दिया है, तो हम तो 0.2 केजी लिखेंगे ना, 200 ग्राम थोड़ी लिखेंगे, क्या लिखेंगे 0.2 केजी लिखेंगे। कहता है ए में how much work required, lift the block from ground and put on the top. Very good question. हाँ, क्वेश्चन पूछने वाले भी होशियार हैं, लैंग्वेज बिना पढ़े बड़का क्वेश्चन दे के सीधे सर बता दीजिए। एगो बात बताइए, जब थ्योरी पढ़ा रहे थे तो ना समझ में आया था कि हम एग्जाम्पल दिए थे कि नीचे छ-, नीचे ग्राउंड जमीन पर से वो बेंच उठाइए और मेरे क्लासरूम में लेके चले आइएगा।
तो आप दौड़ के लाइए धीरे धीरे लाइए, घसीट के लाइए, उससे हमको क्या मतलब है? हमको तो चाहिए कि बेंच ऊपर ला के रख दिए। अब ये ब्लॉक को स्मूथ है, ये रफ तो भी दिया नहीं है। आप इधर से ले जाइए या डायरेक्ट उठा कर रख दीजिए, उससे क्या मतलब है? आपको वर्क बाई मैं नहीं लिखेंगे, मैन कौन लिखता है, ये सब छोटा मोटा बात है, है ना। आप लिखिए सीधे वर्क बाई एक्सटर्नल फोर्स, आपका द्वारा जो फोर्स है वो एक्सटर्नल है। वर्क बाय एक्सटर्नल फोर्स क्या हुआ, यहाँ भी कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगा रहे हैं, ये मतलब सोचिएगा कि हम क्या कर रहे हैं, अब नहीं लिखेंगे conservation of energy, conservation of energy लगा रहे हैं, वर्क बाय एक्सटर्नल फोर्स, आपने काम क्या किया, इस ब्लॉक को ऊपर उठा कर रख दिया, तो increase in potential energy, increase in potential energy. Sir potential energy he increase क्यों हुआ केवल? तो आपको समझ में आना चाहिए कि यहाँ वेलोसिटी दिया है ग्राउंड पर कितना दौड़ रहा था ऑब्जेक्ट, छत पर रखे तो ये कह रहा है कि क्वेश्चन 200 मीटर पर सेकंड से दौड़ रहा है, तो काइनेटिक का चेंज लीजिएगा नहीं, और स्मूथ है ये, फ्रिक्शन है नहीं, अपोजिंग कोई फोर्स दिया नहीं है, इसका मतलब आप उठा के रखे हैं, तो सीधा वर्क डन हो गया क्या, इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी यानी एम जी एच, क्या हो गया एम जी एच, एम का वैल्यू 0.2, जी का वैल्यू 10 और हाइट 3.2, यानी कि 6.4 जूल आपका आंसर आ गया। देख लीजिए 6.4 जूल। एनी प्रॉब्लम? बी नंबर में आ जाइए। कहता है to slide the block up the incline, what will be the speed of the block when reach ground. मतलब यहाँ से इसको स्लाइड कर दिए तो ग्राउंड पर स्पीड कितना हो, देखिए पूछने वाले कितने होशियार हैं, इसका फॉर्मूले पे इसी पर तो कंसेप्ट बताए थे और उसके बाद वो हमसे पूछ रहे हैं, लीजिए तो हम कहाँ कहेंगे कि ना बताएँगे, हम तो बताइए देंगे, है ना। अब इसमें कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ना लगाएँगे क्योंकि इसका फार्मूला डायरेक्ट डेराइव किए हैं दो दो बार, दो दो तरह के इंक्लाइन प्लेन पर थर्टी मान डिग्री मान के किए थे, थीटा मान के किए थे, वो टेढ़ा मेढ़ा पर किए थे और समझाए थे कि इंक्लाइन प्लेन अगर स्मूथ है तो कैसा हूं गिराइए नीचे आने पर वेलोसिटी अंडर टू जी। अच्छा बोले थे याद करने के लिए इसको, तो देखिए दो गुने दस और यहाँ पर हाइट है थ्री पॉइंट टू, यानी कि हो गया ये बत्तीस दूना चौसठ, यानी भी हो गया आठ मीटर पर सेकेंड। तब ने कहे कि आप लोग क्वेश्चन वर्क लंबाई देखे हमसे पूछते हैं, चलिए हमको भी मजा आता है छोटा छोटा क्वेश्चन बताने में। If fall off incline and drop vertically ground, गजब बात है, आज कहता है कि ऐसे गिरा दीजिए तो वेलोसिटी, तब थ्री फॉल का फॉर्मूला तो काइनेमेटिक्स में पढ़े कि v equal to under two G H होता है, तो आंसर अब बदल जाएगा, एट मीटर पर सेकेंड आएगा, हो गया। डी नंबर कहता है it slide down the incline. देखिए भाई कैसा हूं कीजिए, अच्छा बी नंबर क्वेश्चन अलग था। बी नंबर अच्छा देखिए हम पहले आपको बता दिए सी नंबर क्वेश्चन ये है। ये सी नंबर क्वेश्चन था और ये डी नंबर क्वेश्चन था। बी नंबर क्वेश्चन नहीं बताया, सी और डी बता दिए थे, स्पीड वाला बता दिए हैं, बी बीच में छूट गया है। To slide down the slide up the incline कहता है बी नंबर में, बी नंबर क्वेश्चन अलग था, एक छूट गया है बीच में। कहता है कि स्लाइड जब अप करेंगे इसके थ्रू तो वर्क डन कितना होगा। तो अभी तो बोले कि देख लीजिए, है ना, कि आपका वर्क डन क्या होगा हर बार, है ना। तो आपको कैसा हूँ कि ये तो वर्क डन उतना ही होगा, बी में वर्क डन निकालने के लिए कह रहा था, तो इधर से ले जाइए तब तो इधर से ले जाइए, हाथ से उठा लीजिए, माथा पे ले जाइए, उससे क्या मतलब। हम तो पहले ही बोले जैसे मन तैसे ले जाइए, वर्क डन उतना ही होगा हर केस में, यानी 6.4 होगा जूल। तो देखिए क्वेश्चन में क्या दम था, क्वेश्चन की लंबाई देख करके क्वेश्चन नहीं पढ़ना ये बहुत गलत बात है, इस समझ लीजिए बात को। इसके बाद भी अगर आप लोग को कोई कष्ट है कि नहीं को तो आराम से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ऐसा कोई डर वाली बात नहीं है, है ना। आप क्वेश्चन अराइज कीजिए, जरूर हम आपका सोल्यूशन बताएँगे, नहीं तो स्क्रीनशॉट लीजिए। अगला क्वेश्चन 36 नंबर इंतजार कर रहा है मेरा, 36 नंबर बतलाते हैं। 36 नंबर क्वेश्चन बतलाते हैं, जल्दी से पढ़िए, है ना, दिमाग भिड़ाइए, क्वेश्चन बनाइए। ऐसे 36 नंबर तो उतना ही में आ जाएगा, एक लाइन का तो क्वेश्चन है, रुकिए ना बता देते हैं अलग से, अलग अलग ही बोर्ड पर रहेगा तो ठीक रहेगा आप लोग के लिए। क्वेश्चन जो है उसको देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रॉब्लम जो है आपका 36 37 है, दोनों लगातार है, 36 और 37। फिगर देख देख के सब क्वेश्चन पूछते हैं। देखिए 36 में क्या है, इससे आसान तो कोई क्वेश्चन नहीं, 36 और 37 से कोई आसान क्वेश्चन हो सकता है। देखिए 36 में कहता है कि एक ब्लॉक है जो है ऐसे यहाँ से चलना शुरुआत किया, फिर ऊपर उठ के ऐसे चला गया, और लिख रहा है इस समय इसका हाइट एक मीटर है और यहाँ पर हाइट 0.5 मीटर है, ठीक है। कहता है ये ब्लॉक ए पॉइंट से स्लाइड करवा दिए, यहाँ से स्लाइड करवा दिए ए पॉइंट से, जीरो वेलोसिटी स्लाइड करवाया गया है यहाँ पर। कहता है मानी मोशन स्टार्ट हुआ है, कहता है सारा कुछ क्या है, फ्रिक्शनलेस है। The particle start moving how far away from the track will particle hit ground, मतलब पार्टिकल यहाँ पर आएगा तो कहता है इसके बॉटम से ये कितना दूर पर जाके ग्राउंड को हिट करेगा, ये डिस्टेंस निकालने के लिए आपको कह रहा है।
और कुछ नहीं कह रहा है। तो वो बात बताते हैं, ध्यान से समझ लीजिएगा अच्छी तरह से हम क्या बताना चाहते हैं। जो हंड्रेड परसेंट समझ लीजिए, काम आपका फिनिश हो जाएगा। बस इतना ही याद रखिए, हर हाल में आपका क्या होगा, काम फिनिश हो जाएगा, चाहे कुछ भी कीजिए। देखिए कैसे फिनिश हो जाएगा, <coughs> आप दिमाग लगाइए। यहाँ पर पोटेंशियल ज्यादा है, यहाँ पर पोटेंशियल कम है, या आप कंजर्वेशन ऑफ टोटल मैकेनिकल लगा सकते हैं इस केस में, क्योंकि याद कीजिए यहाँ पर फ्रिक्शन नहीं है, यहाँ पर लग सकता है। तो by conservation of total mechanical energy, by, क्योंकि फ्रिक्शन उक्शन नहीं है, तो by conservation, conservation of total mechanical energy आप लिखिएगा, ये बी पॉइंट है, है ना, तो टोटल मैकेनिकल एनर्जी तो एम जी एच और हाफ एम we square किस पॉइंट का, ए पॉइंट का, और M G H half M V square किस पॉइंट का, बी पॉइंट का, ऐसा लिख सकते हैं। लेकिन जरा गौर से देखिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए यहाँ पर हाइट एच ए है और स्पीड जीरो है, तो एम जी एच ए लिख दीजिए हाइट का इक्वल टू, यहाँ पर हाइट है एम जी एच बी है और हाफ एम वी बी का स्क्वायर निकालना है, बी पॉइंट का वेलोसिटी क्या होगा, यहाँ का यही वेलोसिटी निकालना है। देखिए हम जानबूझ के लंबा बना रहे हैं सिर्फ आपको कुछ समझाने के लिए। इसको इधर लाइए, उसको उधर लाइए, एम कट गया। तो देखिए वेलोसिटी जो आ जाएगा under root two G H आ जाएगा। आप गौर से देख लीजिए, टू जी एच आ जाएगा, एच मतलब H A minus H B. देखिए एगो बात क्या समझे आप लोग, ये तो हमको पता नहीं है, लेकिन हमको एगो बात समझ में आ गया है। देखिए क्या समझ में आया है, हाइट का चेंज अगर पता हो और स्मूथ सरफेस पर ऊपर नीचे जा करके जैसे मन तैसे फिर कहीं पहुंच जाए, हमको उस सबसे मतलब नहीं है। हमको सिर्फ मतलब इनिशियल में तुम कहाँ है, फाइनल में तुम कहाँ है, दोनों का हाइट का डिफरेंस क्या पता है, तो फार्मूला हर हाल में उस पॉइंट का वेलोसिटी जो होगा नीचे वाले पॉइंट का अंडर रूट टू जी एच होगा। किन्हीं को कुछ प्रॉब्लम है तो देखिए कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, वेलोसिटी यहाँ से निकल गया तो हाइट का चेंज एक मीटर और आधा मीटर, तो आधा मीटर तो under root two G H, two into ten into आधा मीटर जीरो पॉइंट फाइव यानी अंडर रूट टेन हो गया। तो वेलोसिटी जो आ गया बी पॉइंट का अंडर रूट टेन रह आ गया मीटर पर सेकंड। इसको ऐसा ही रहने दीजिए, टेंशन मत लीजिए। हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल में रेंज याद है, range of horizontal projectile formula याद है तो जल्दी से बोलिए ना, बोलिए जल्दी से।
Range of horizontal projectile projectile बैलगाड़ी के चाल से। आगे बात समझ में हॉरिजॉन्टल रेंज का फॉर्मूला था एक्स का। तो देखिए, आप यहाँ जब लिखिएगा तो अंडर रूट टेन है यू का वैल्यू इस पॉइंट का। और हाइट जो है आपको पता है दो गुने ज़ीरो पॉइंट फाइव है अब बाई टेन है। अंडर रूट टेन ये, अंडर रूट टेन ये गायब हो जाएगा और ये हो जाएगा एक मीटर की दूरी पर जाके फेंका जाएगा। देख लीजिए, ध्यान से समझ लीजिए, कोई भी कष्ट है तो हमको तुरंत बतलाइए, हम आपके साथ हैं। जल्दी से बतलाइए और स्क्रीनशॉट लीजिए और सैंतीस नंबर क्वेश्चन बनने का इंतज़ार कीजिए। देखिए, हम आप लोग के लिए इतना दूर प्रूफ किए थे, याद कर लीजिए, कंसेप्ट को पकड़ लीजिए कि हाइट का change under root two G H formula होता है, चाहे टेढ़ा मेढ़ा सीधा उतर जाए, ऊपर से गिर जाए, जैसे गिर जाए, उससे कोई मतलब नहीं, स्मूथ होना चाहिए। आपको under root two G H होता है तो इतना हमको एग्ज़ाम में लिखने की ज़रूरत नहीं है, सीधे under root two G H और रेंज का फॉर्मूला आंसर। बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से। तो आगे बढ़ते हैं। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, आखिर क्या है। थर्टी सेवन नंबर देखिए क्वेश्चन में है, ये भी बड़ा अजीब क्वेश्चन है, बड़ा मतलब सिंपल क्वेश्चन आसान क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन है, देखिए ऐसा है, ऐसे टेढ़ा कर दिया गया है। और ये भी स्मूथ सरफेस है, कहाँ तक? तो जहाँ तक कर्व पार्ट है। मतलब स्मूथ जो है, ये यहाँ पर पॉइंट लिखा हुआ है ए और यहाँ पर पॉइंट लिखा हुआ है बी और ये बी के बाद जो सरफेस है ना, वो रफ है, रुखड़ा है। और ये यहाँ से एक मीटर का हाइट है, जहाँ पर पहले से ऑब्जेक्ट यहाँ पर ऐसे रखा हुआ था। एक मीटर का हाइट पर ज़ीरो वेलोसिटी छोड़ा गया है। कितना वेलोसिटी छोड़ा गया है? ज़ीरो वेलोसिटी से। इसका वेट जो है टेन न्यूटन है, यानी एमजी का वैल्यू जो है दस न्यूटन है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्न के अनुसार डाटा लिख रहे हैं। तो आपको पता है कि मास हो जाएगा वन के जी, ये तो बात पते होगा जब वेट दस न्यूटन है तो। देखिए क्वेश्चन में फिर कह रहा है आपसे कि कोएफिशिएंट ऑफ़ फ्रिक्शन जो इधर का है ना, म्यू का जो वैल्यू है वो ज़ीरो पॉइंट टू है, लिख दिए हैं।
How far will it move on the rough surface. देखिए रफ सरफेस पर मूव कर के वो कितना दूर निकल जाएगा, मतलब कह रहा है कि यहाँ तो स्मूथ है तो यहाँ से गिरते गिरते ये स्पीड गेन कर लेगा, यहाँ पर नहीं गेन कर लेगा, और ये रफ है तो इसको रोक देगा। तो कहता है ये मैक्स यहाँ पर तो स्पीड जो होगा आपका भी भी होगा, और जाते जाते कहीं ना कहीं तो रुकबे करेगा हर हाल में, इसका फाइनल वेलोसिटी जीरो होगा। तो कहता है कितना दूर जाकर के रुकेगा, डिस्टेंस बताइए, व्हाट आया बात समझ में, डिस्टेंस पूछ रहा है। तो इजी। अब हम आपको प्रूफ नहीं करेंगे पूरा लिख करके कि टोटल मैकेनिकल एनर्जी बराबर root under two G H, अब प्रूफ करने का खेल खत्म। आप लिखिएगा कि हम जानते हैं, we know that. अब आप जानते हैं कि वीबी जो होगा ना under root two G H होगा, और तब वीबी का जो वैल्यू निकालिएगा ना वो जानते क्या होगा, under root two I into ten I into one. Speed आ गया, इसको ऐसा ही छोड़ दिए, टेंशन मत लीजिए। एक बात और बताइए, इसमें डिस्टेंस निकालना है तो डीएलसेशन के द्वारा आपको क्या होगा, डीएलसरेशन, फ्रिक्शन को याद कीजिए, बोलिए जल्दी formula, deceleration on rough road, deceleration on rough road, rough horizontal,
Minus mu g.
हम सुन लिए हैं हॉरिजॉन्टल रोड, ठीक है, बहुत लोग को फार्मूला याद होगा, ये सब तो सिंपल फार्मूला है, माइनस म्यू जी नहीं, minus mu zero point two into ten minus two metre per second square आ गया। अब एगो फार्मूला नाइन्थ क्लास में पढ़े थे, V square U square two X, याद होगा। फाइनल जीरो है, इनिशियल we भी कितना आया था, उसका स्क्वायर करना है, रूट ट्वेंटी का स्क्वायर करना है, मतलब ये रूट ट्वेंटी को स्क्वायर किया तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, minus two into two I into X हो जाएगा। आपको यहाँ से पता चल गया कि एक्स बराबर पांच मीटर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पांच मीटर आ जाएगा। देखिए कंडीशन समझिए, इसको तो हम चार पांच तरह से बना सकते हैं क्वेश्चन को। ये मेथड फर्स्ट हुआ, सेकंड मेथड में आते हैं। मेथड सेकंड, देखिए वर्क पावर एनर्जी का क्वेश्चन है, आप जितना दिमाग लाइएगा उतना खुलेगा, जितना बार प्रैक्टिस कीजिएगा उतना दिमाग चलेगा। पहला बार देख के छोड़ दीजिएगा, जीरो बैलेंस पर रहिएगा। देखिए ध्यान से समझ लीजिए बातों को। अब हम जो कहना चाह रहे हैं, हम कुछ ना जानते हैं, हम ये जानते हैं शुरुआत में एनर्जी इसके पास कितना था, कौन कौन एनर्जी था, सिर्फ पोटेंशियल था, काइनेटिक तो था नहीं। बीच में काइनेटिक आया, पोटेंशियल गायब, उस पर भी हम ध्यान ना देते हैं। ये यहाँ तक तो स्मूथ था, अब इस पर ये कहीं गया होगा ये रफ रोड और आके रुक गया, तो डिक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी जो हुआ उस एनर्जी को लॉस कौन करवाया? फ्रिक्शन, वही ना लॉस करवा दिया। बीच वाला काम वैल्यू नहीं देता क्योंकि शुरुआत में रेस्ट, बाद में रेस्ट, कहानी खत्म। अब बीच में आप क्या कर रहे थे हमको क्या मतलब है? आप 2021 में एडमिशन लिए, 2023 में रिजल्ट होना चाहिए। बीच में दो साल पढ़िए या चोरी करके पास कीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन पास करना पड़ेगा एग्जाम में, यानी बीच वाले से कोई मतलब नहीं है। हमको सिर्फ इनिशियल और फाइनल से देखते हैं तो काइनेटिक एनर्जी का चेंज नहीं हुआ है, पोटेंशियल घटा है और वर्क डन बाय फ्रिक्शन में चला गया है। यानी लिख सकते हैं work by friction, work by friction equal to loss of potential energy. आज देखिए work by friction rough road पर हुआ, रफ हॉरिजॉन्टल पर हो गया है, तो म्यू एम जी फ्रिक्शन का force into displacement, work done हो गया। अब work done by friction negative होता है, उधर लॉस पहले लिखिए दिए हैं तो एम जी एच हो गया। अब देखिए एम जी एम जी गायब हो गए भाई जी, तो एक्स बार हो गया क्या, एच बाई म्यू। इससे भी आसान कोई टेक्निक होगा, एच बाई म्यू आ गया सीधा सीधा। यानी कहने का मतलब फार्मूला के रूप में अगर दिमाग ये सब प्रैक्टिस किए हुए रहिएगा तो एच है वन मीटर और म्यू जीरो पॉइंट टू बराबर पांच मीटर, और फटाफट आंसर है। देख लीजिए, गौर से समझ लीजिएगा बात को। क्वेश्चन को जैसे मन तैसे बनाइए, लेकिन कंसेप्ट पर आते हैं, है ना। तो थर्टी नाइन की बात करते हैं, आखिर क्या हो सकता है। उनचालीस नंबर प्रॉब्लम, थर्टी नाइन। देखिए थर्टी नाइन प्रॉब्लम की अगर बात करते हैं, उनचालीस नंबर का, कहता है uniform chain of length L and mass M overhang a horizontal table with two third part of the table. देखिए एगो टेबल पहले बनाते हैं, क्या बनाते हैं, टेबल। ये टेबल बना दिए हैं, इस पर चेन का दो तिहाई पार्ट है, ऐसे है, और फिर एक तिहाई पार्ट लटका हुआ है, यानी कि इधर चेन की लंबाई जो है एल बाई थ्री है, इधर चेन की लंबाई है जो टू एल बाई थ्री है, ऐसा आप समझ सकते हैं। क्या है, टू एल बाई थ्री है, ऊपर लटका हुआ है। ये सब फ्रैक्शन आना चाहिए, नहीं कि यह नहीं समझ में आता हुआ कि वन थर्ड और टू थर्ड क्या होता है, जो एक तिहाई या दो तिहाई, पांचवा छठा का मैथ ये सब आना चाहिए। Friction coefficient between table and mu chain is mu. Find work done by friction during the period of chain slip of the table. देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन पूछा है। क्वेश्चन का मीनिंग समझिए कि आखिर क्या होगा। तो गौर से समझिएगा, यहाँ पर कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू है। आप सिंपल ये सब तो घटना बहुत बार देखे होंगे। टेबल पर कोई चेन रख दिए, रखे, थोड़ा ज्यादा लटका था, स्लिप करके गिर गया।
तो स्लिप करके तो गिरबे न करेगा कि ना गिरेगा? बहुत बार चीज गिरा होगा, रस्सी उस्सी भी गिर गया होगा, रखे होंगे लड़क के गिर गया होगा, है ना? कान में लगा के सुनते होंगे, रखे होंगे, लटकल होगा ज्यादा, फट से गिर जाता है। अब हम वहीं खड़े रहेंगे तो पूछेंगे ना कि बताइए वर्क डन कितना हुआ फ्रिक्शन के द्वारा। तो देखिए ध्यान से समझिएगा, अब यहाँ पर थोड़ा बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है ना, अभी मास ज्यादा है टेबल पर, धीरे धीरे मास घटेगा, वेट घटेगा, फ्रिक्शन के द्वारा वर्क डन घटेगा, इसलिए डायरेक्ट अब ये क्वेश्चन नहीं बनेगा। यहाँ पर एलिमेंट्री पीस लेना पड़ेगा, काटना छाटना पड़ेगा, छोटे से पीस का ले करके बड़े पीस को निकालना पड़ेगा। यानी ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा लंबा होगा, लेकिन प्रोसेस को याद कीजिएगा। देखिए यहाँ पर बहुत सारा चेन है, चेन को हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों पीस में डिवाइड कर दीजिए। कौन चेन को? जो ऊपर टेबलवा पर रखल है। आएगा समझ में? किसको रखना है? टेबल पर जो रखा हुआ है उसमें एक पीस को कंसिडर, एकदम छोटा सा पीस को कंसिडर कीजिए, छोटा सा पीस है जो है डीएक्स लेंथ का है, उसको कंसिडर कीजिए। आप बताइए इस पीस को कितना दूर घसीटाना पड़ेगा टेबल पर, यहाँ से लेके यहाँ तक घसीटाना पड़ेगा, मतलब इसको फ्रिक्शन यहाँ से यहाँ तक लगेगा और तब हवा में आएगा। लेकिन ये वाला पीस को तो वहीं से तुरंत निकल जाएगा, और ये वाला पीस को कहाँ से निकल जाएगा, इतना दूर जाना पड़ेगा। मतलब हर पार्ट को अलग अलग वर्क डन है, तो एक पार्ट का वर्क डन निकालते हैं। मानते हैं कि यहाँ से यहाँ तक एक्स लंबाई है ये चेन का, है ना। अब इसको लैंग्वेज में लिख देते हैं, लैंग्वेज याद कर लीजिएगा, क्योंकि सेंटर ऑफ मास से ये सन का भी लैंग्वेज आएगा पूरे फीस में अब, इसलिए लैंग्वेज याद कीजिएगा। First we divide the chain into लाखों पीस नहीं, many small pieces, many small pieces. One such piece, उसमें से एक piece, one such piece, one such piece of length dx taken at distance x from end of table, table के एंड से आएगा समझ में, टेबल के एंड से एक्स दूरी पर लिए हैं, सब लैंग्वेज में लिख दिए हैं। आप देखिए चौथा क्लास का मैथ लगाएँगे, एक एक नियम। वह एक एक नियम क्या होता है, मान लीजिए लेंथ ऑफ लेंथ एल ऐसे लिखते हैं, लैंग्वेज को थोड़ा सीधा करते हैं, एकदम चौथा क्लास का यूनिटी मेथड आ गया। Length L chain have mass capital M. Question में दिया हुआ है, हम अपने मन से नहीं माने हैं, क्वेश्चन पढ़िए। अगर लेंथ वन हो जाए तो मास ऑफ चेन जो हो जाएगा एम बाई एल हो जाएगा। अगर लेंथ डीएक्स हो जाए, डीएक्स का मास पहले निकालना है हमको, क्यों निकालना है वो बता रहे हैं। डीएक्स का मास निकालना है तो हो जाएगा एम बटा एल इंटू डीएक्स हो जाएगा। ये मास ऑफ अ स्मॉल पीस आ गया। तो work done by friction for a small piece, work done by friction for a small piece, तो ये डी डब्ल्यू होगा। और देखिए फ्रिक्शन का जो फॉर्मूला है वो क्या होगा, म्यू एम जी होगा। फ्रिक्शन का फॉर्मूला क्या होगा आपका, म्यू एम जी होगा। आया बात समझ में? फ्रिक्शन का फॉर्मूला क्या होगा आपका, फ्रिक्शन का जो फॉर्मूला होगा आपका म्यू एम जी होगा, क्योंकि हॉरिजॉन्टल सरफेस है, तो म्यू डी एम इंटू जी, ये फ्रिक्शन हो गया। अब वर्क डन होता है फ्रिक्शन गुने डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट जो है इसका कितना है, एक्स है। देखिए यहाँ से यहाँ तक एक्स दूरी गया है, देखिए ध्यान से समझ लीजिए बात को, यहाँ से यहाँ तक ये एक्स दूरी गया है, डी दूरी नहीं एक्स दूरी क्वेश्चन में माने हैं, ये डिस्प्लेसमेंट है। देखिए आई इंटू कॉस थीटा होता है, तो कॉस थीटा होता है तो कॉस 180 डिग्री होगा। कहिए क्यों, डिस्प्लेसमेंट इधर और फ्रिक्शन फोर्स तो इधर ना लगता है फ्रिक्शन, तो ये माइनस होगा। तो टोटल वर्क डन निकालिएगा, टोटल वर्क, टोटल वर्क जब निकालिएगा तो इंटीग्रेट कीजिएगा, लेकिन इंटीग्रेट कीजिए तो कुछ वैल्यू को बाहर निकालना पड़ेगा आपको। आई माइनस वन हो गया तो माइनस बाहर आएगा, म्यू बाहर आएगा, जी बाहर आएगा, और डीएम मतलब छोटे पीस का मास एम बटा L into D X, M बटा L into D X into X बच गया अंदर में। देख लीजिए ध्यान से, इसको मैं मिटा देता हूं, नहीं तो आपको 40 नंबर बाद में कुछ और दिखाई देगा। 40 बताना है हमको, याद है। इसको घेर देते हैं दो को यहाँ से, है ना, इस नंबर को और बताना है हमको। लेकिन इंटीग्रेशन का लिमिट क्या होगा, तो देखिए हम बोले थे ना, यहाँ का पीस जीरो दूरी तय करेगा, यहाँ का पीस सबसे ज्यादा, यानी यहाँ से यहाँ तक दूरी कितना है, टू एल बाई थ्री है। और लिमिट जो होगा जीरो से टू एल बाई थ्री होगा।
ये भी कांस्टेंट है, इसको बाहर निकाल लीजिए तो होगा माइनस म्यू जी एम बटा एल। इसका इंटीग्रेशन कीजिए एक्स डी एक्स का तो एक्स स्क्वायर बाई टू होता है। अभी सब इंटीग्रेशन याद होना चाहिए। टू एल बाई थ्री होगा, लिमिट पुट कर दीजिए, टू बाहर आ जाएगा तो minus mu M G L और टू भी बाहर ले आइए तो टू बाहर आ गया और लिमिट पुट कीजिए टू एल बाई थ्री का होल स्क्वायर और माइनस जीरो का होल स्क्वायर। तो देखिए अब लिखेगा minus mu M G by two L और इन टू इसका होल स्क्वायर तो फोर एल स्क्वायर बटा नाइन। तो देखिए ये एल से एक एल कट जाएगा तो वर्क जो होगा आपका माइनस होगा और टू होगा बटा नाइन होगा, ये बचल रहेगा, एक एल कट जाएगा, म्यू एम जी और एल आपका आंसर हो जाएगा। इस बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से, और इसके बाद अगर कोई डाउट पूछना है पहले समझ लीजिए और तब डाउट आप पूछ सकते हैं हमसे। बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से। देखिए चालीस नंबर क्वेश्चन में क्या कहता है उसको समझिएगा। जब फोर्टी नंबर क्वेश्चन को समझिएगा तब क्या होगा, इस बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से। देखिए क्वेश्चन की बातों को अगर आप समझना चाहते हैं तब फोर्टी नंबर में क्या दिया हुआ उसको आप देखिए। Block of one KG placed at point A of a rough track, this is the rough track not a smooth, rough है ये सब रुखड़ा है, रफ ट्रैक है। If slightly push towards the right, मतलब यहाँ मोशन जीरो से चालू हुआ है और इसको धक्का दे दिए, नीचे आने लगा। And it stop at point B, यहाँ पर भी आके वेलोसिटी जीरो हो गया, यानी वी बी बराबर जीरो दिया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, हम नहीं लिख रहे हैं, यहाँ तो जीरो था ही। Calculate the work done by friction force on the block during the from transition to A to B. So easy problem, मतलब कि बहुत ही आसान प्रॉब्लम है। देखिए कैसे आसान है वो बात बताते हैं आपको, ध्यान से समझिएगा। कहता एक ब्लॉक को यहाँ से पुश किया, ये रफ सरफेस से जाते जाते यहाँ रुकिए गया, रुक ना गया तो रोका कौन, इसकी एनर्जी को घटाया कौन, तो वर्क डन बाय फ्रिक्शन। अब इसमें टेढ़ा मेढ़ा है तो एंगल उंगल का जरूरत ना पड़ेगा, बाय कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लिख दीजिए सीधे, बाय कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लिख दीजिए सीधा सीधा, एकदम सीधा सीधा लिखे कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से। क्या वर्क बाय फ्रिक्शन, फ्रिक्शन के द्वारा जो वर्क हुआ वो लॉस ऑफ पोटेंशियल, क्योंकि इनिशियल में काइनेटिक जीरो, फाइनल में काइनेटिक जीरो, तो कहानी खत्म, उसका स्पीड बीच में क्या था नहीं था।
कहानी खत्म उसका। तो लॉस ऑफ पोटेंशियल एनर्जी सिर्फ हो जाएगा, हो गया कहानी खत्म। Work done by friction loss of potential energy, एक लाइन का क्वेश्चन है। तो लॉस ऑफ पोटेंशियल एम जी एच लिखिएगा, तो एम जी और एच, तो एम का वैल्यू क्वेश्चन में दिया था, कितना दिया था एम का वैल्यू क्वेश्चन में? एक केजी था शायद, हाँ एक केजी ब्लॉक था। तो एक गुने दस और हाइट में चेंज कितना, वही लॉस हो गया। तो ये था वन मीटर पर, ये था जीरो पॉइंट एट, तो लिख देते हैं चलिए आप लोग के लिए, तो पॉइंट टू आ गया, यानी दो जूल एनर्जी का लॉस हुआ। अगर नाइन पॉइंट एट लिए होंगे तो वन पॉइंट नाइन सिक्स आएगा आंसर। किन्हीं को कष्ट है तो बोलिए, एकदम आसान क्वेश्चन है, समझिएगा तब ना बात को। देखिए एगो इंक्लाइंड प्लेन ऐसे दिया है, यहाँ से एकदम इंक्लाइंड प्लेन ऐसे दिया है, बड़ा सा इंक्लाइंड प्लेन हम बना रहे हैं हम भी। ये जो एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन दिया है सैंतीस डिग्री दिया है, कितना डिग्री? सैंतीस डिग्री दिया है। और यहाँ पर एगो स्प्रिंग लगल है, ऐसे लगावल है स्प्रिंग, और स्प्रिंग में रोक है ऐसे लगवल, ठीक है। और एक ब्लॉक को यहाँ से स्लाइड करवाया गया है, यहाँ से, ठीक है, ब्लॉक को स्लाइड करवाया जा रहा है। इंक्लाइनेशन सैंतीस डिग्री दिया हुआ है। ब्लॉक ऑफ मास जो है इसका टू केजी है, इसका मास जो है आपका दो केजी है, ऐसा क्वेश्चन में दे दिया है। कहता है slippery incline from the four point eight metre from the spring. देखिए इस स्प्रिंग से, इस स्प्रिंग से इस ब्लॉक का जो दूरी है ना वो फोर पॉइंट एट मीटर है, ऐसा क्वेश्चन में करा है, हम नहीं कर रहे हैं। स्प्रिंग के एंड से फोर पॉइंट एट मीटर है। Block compress by block compresses the spring by twenty centimetre, मतलब यहाँ छोड़े है ना तो आके इसको टकराया। अब मैक्सिमम कंप्रेशन जो है एक्स मैक्स जो दिया है, एक्स मैक्स वो ट्वेंटी सेंटीमीटर दिया, लेकिन हम तो मीटर में लिखते हैं। एक्स मैक्स मैक्सिमम जो कंप्रेस कर दिया, ब्लॉक आके धक्का मारा, मैक्सिमम कंप्रेस हो गया zero point two, twenty centimetre यानी जीरो पॉइंट टू मीटर। क्या स्प्रिंग उसका रुकेगा? स्प्रिंग कंप्रेस हुआ, इसके पास एनर्जी आ गया, अब ये फिर से इसको धक्का देगा तो ब्लॉक को फिर से ये फेंक दिया, लेकिन एक मीटर ऊपर फेंक दिया। कितना मीटर ऊपर फेंका है? जहां कंप्रेस हुआ ना, जहां तक कम, वहां से एक मीटर ऊपर वापस ही फेंका, वहां से एक मीटर ऊपर वापस फेंका, वापस जो इधर गया वो एक से एक मीटर गया। ये ऐसा क्वेश्चन में कर रहा है। Find coefficient of friction and spring, कोई डाटा नहीं दिया है, एक के को दो डाटे दिया, बाकी सब कुछ आप ही को निकालने के लिए कर रहा है, है ना। लेकिन डरिए मत, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी इसको, हाँ इसको अगर बनाते न्यूटन स्लाइसर से जाके तो बड़ा बड़का में बनता है। वर्क पावर एनर्जी का क्वेश्चन है ना, एक लाइन का क्वेश्चन होगा, कुछ भी रहे। ए पार्ट में आपको कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन निकालने के लिए कह रहा है, ए पार्ट में क्या निकालने के लिए कह रहा है? कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। तो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन निकालने के लिए, यानी ये रफ सरफेस है इसका मतलब, यानी आप कह सकते हैं पूरा सरफेस जो है क्या है, रफ है, मतलब रुखड़ा है। पूरा सरफेस क्या है आपका, रुखड़ा है। इस बात को समझ लीजिए अच्छी तरह से। पूरा सरफेस क्या है आपका, हंड्रेड परसेंट रुखड़ा है। तो हम तो तुरंत रुखड़ा है तो बना देते हैं। देखिए ध्यान से सोचिएगा मेरी बात को। ब्लॉक यहाँ से आया यहाँ, फिर चला गया यहाँ, यानी बीच में स्प्रिंग लिया एनर्जी और फिर दे दिया उसको, मतलब तो इसमें स्प्रिंग को क्या फायदा हुआ, कुछ फायदा हुआ क्या? मतलब हम आपको सौ रुपया दे दिया फिर हम आपसे ले लिए, तो आपको क्या फायदा हुआ? कुछ फायदा नहीं हुआ। तो ब्लॉक आया, स्प्रिंग को कंप्रेस किया, स्प्रिंग फेंक दिया उसको, यानी स्प्रिंग पहले अपने अंदर एनर्जी स्टोर किया ब्लॉक के चलते, और फिर ब्लॉक को दे दिया। तब बीच वाले का बात भूल जाइए, मत सोचिए कि स्प्रिंग था, आप सोचिए कि ब्लॉक आया नीचे और फिर ऊपर चला गया और रुक गया। रुका तो पहले ये इस पोजीशन पर था, अभी जो है इस पोजीशन पर आके रुक गया है, यहाँ पर आके रुक गया, इसका हाइट में डिक्रीजमेंट आ गया। नहीं, इतना हाइट से ये डिक्रीज कर गया, ये डिक्रीज इन हाइट इसका इतना हो गया। देखिए ध्यान से, ये हाइट डिक्रीज कर गया, इतना इतना हाइट डिक्रीज कर गया। क्यों? वो आया इधर से फिर चला गया। अगर ये चिकना सरफेस रहता, हम मान रहे हैं, यदि ये चिकना रहता तो जानते क्या होता कि ब्लॉक आया था स्प्रिंग को दबाता, स्प्रिंग फिर से उसको एनर्जी देता, आई ब्लॉक फिर से उसी पोजीशन पर चला जाता, क्योंकि कोई एनर्जी लॉस नहीं करवाता। अगर ये नीचे रह गया तो ये खेल बिगाड़ रहा है कौन? फ्रिक्शन, यानी वर्क डन बाय फ्रिक्शन हुआ है इसका मतलब। तो लिख दीजिए by conservation of energy, by conservation of energy. ऐसे सब लिखने की जरूरत नहीं था, अब बोल रहे हैं तो लिख ही देते हैं बाय कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। देखिए ध्यान से, एनर्जी कंजर्वेशन के नियम से क्या ये ब्लॉक यहाँ से आके यहीं तक पहुँचा बेचारा, तो इसका हाइट में कमी आ गया, तो लॉस ऑफ पोटेंशियल एनर्जी हो गया। तो work by friction equal to loss of potential energy. देख लीजिए हम एक लाइन में सारा काम कर दिए हैं, ज्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाए हैं। Work by friction equal to loss of potential energy. तो वर्क बाय फ्रिक्शन, तो देखिए ये इंक्लाइंड प्लेन है, तो इंक्लाइंड प्लेन में वर्क डन जो होता है फ्रिक्शन का mu m g cos theta होता है।
ये फ्रिक्शन फोर्स हो गया, हम फ्रिक्शन फोर्स अभी निकाले हैं, ये फ्रिक्शन फोर्स हो गया, ये क्या हो गया, फ्रिक्शन फोर्स हो गया, mu M g cos theta into displacement, into displacement. देख लीजिए ध्यान से, आप work done by friction equal to loss इधर लगा हुआ है, तब माइनस साइन यहाँ लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि दोनों तरफ माइनस, ये भी माइनस वो भी माइनस कट जाएगा सीधा, equal to loss of potential energy, तो एम जी और एच, एच भाई जी हमको पता नहीं क्या करें, हम लिखते हैं कुछ, अच्छा रहने देते हैं पहले, अभी अच्छी रहते हैं, है ना। तो एच को निकालते हैं, एच को निकालना है तो एगो ज्योमेट्री सब तो पढ़वे किए हैं, अगर ये सैंतीस डिग्री है तो ये भी सैंतीस डिग्री होगा। और देखिए ध्यान से, यहाँ से यहाँ तक था पांच मीटर, ये फोर पॉइंट एट और पॉइंट टू, यहाँ से यहाँ तक था पांच मीटर, अब फिर एक मीटर ऊपर चला गया, तो ये वाला दूरी तो चार मीटर ना बच गया, ये वाला दूरी चार मीटर यहाँ से यहाँ तक बच गया। जब ये दूरी चार मीटर बच गया तो सामने वाला हाइट जो होता है वो तो बात आपको पता है क्या होता है, चार साइन सैंतीस डिग्री, क्योंकि सामने वाला साइन कंपोनेंट होता है। ये सब वेक्टर उक्टर काहे को पढ़े थे, फ्री में नहीं पढ़े थे, उसका यूज करने के लिए पढ़े हैं सब जगह। देखिए हम फार्मूला में लिखे थे इसलिए ना कि M G M G cut जाए, नहीं तो हम न्यूमेरिकल वैल्यू में फिर गुना भाग हमको करना पड़ता, और हमको म्यू निकालना है। तो एक बात समझ लीजिए, अभी इधरे लिखते हैं, म्यू तो रहबे करेगा, और लिख देते हैं पहले, चलिए एच बाई एक्स। देखिए इसको एक और फार्मूला बताए थे अभी, उसमें भी यही आ गया था, और इनटू कॉस थीटा। देखिए तो हम यही लिख रहे हैं, फोर साइन सैंतीस डिग्री हो गया, एक्स कितना होगा, डिस्प्लेसमेंट कितना होगा। तो ब्लॉक पहले इधर से इधर आया तब भी फ्रिक्शन एनर्जी लॉस करवा रहा होगा, इधर से इधर गया तो भी लॉस करवा रहा होगा, इधर आया तो भी लॉस करवाया, उधर गया तो भी लॉस कराया। तो पांच मीटर और एक छह मीटर लिखना है, कितना लेना है, छह मीटर लेना है, और कॉस सैंतीस डिग्री लेना है। तो साइन बटा कॉस टेन हो जाता है, और टेन सैंतीस का वैल्यू जो होता है तीन बटा चार होता है, यानी कि म्यू का जो वैल्यू आया चार गुने छ आई इंटू तीन बटा चार, तो तीन दूनी छह कट गया, जीरो पॉइंट फाइव एकदम एग्जैक्ट आंसर आ गया। देख लीजिए ध्यान से, देखिए बी पार्ट क्वेश्चन में क्या कहता है, कहता है स्प्रिंग का कांस्टेंट निकाल दीजिए। किसको निकाल दीजिए, स्प्रिंग कांस्टेंट निकाल के दिखाइए, स्प्रिंग कांस्टेंट कितना है इसके अंदर। तो सो इजी, जैसे ये बना कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी वो भी बनेगा। अब की बार ब्लॉक का स्टडी करें कि यहाँ से आके जस्ट यहाँ तक रुका जिस समय एनर्जी स्प्रिंग स्टोर कर ले है उस समय तक स्टडी करेंगे। लेकिन तब जब ब्लॉक यहाँ से यहाँ आया तब पांच मीटर का दूरी तय किया, तो उसमें डिक्रीज इन हाइट कितना होगा।
तो अब देखिए जो पोटें स्प्रिंग इस ब्लॉक नीचे आ गया, नीचे आ गया, नीचे आ गया, तो इसका पोटेंशियल एनर्जी का लॉस हो गया। वह पोटेंशियल एनर्जी कहाँ कहाँ गया? तो वर्क डन बाय फ्रिक्शन में चला गया, और जो बचा इसके पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर हो गया। यानी फिर से लिखेंगे वही कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से, क्या लिखिएगा? Loss of potential energy of block equal to work done by friction plus potential energy of spring, potential energy of क्या? स्प्रिंग। तो देखिए अब लिखते हैं loss of potential energy of block लिखिएगा तो क्या लिखिएगा? एम जी और एच के बदले क्या लिखिएगा? अब की बार ये पाँच मीटर आया, ये चार मीटर था, ये पाँच मीटर था, तो यहाँ फाइव साइन सैंतीस हो जाएगा केवल, फाइव साइन सैंतीस डिग्री एम जी एच। देखिए वर्क डन बाई फ्रिक्शन, तब फ्रिक्शन फार्मूला होता है mu M g cos theta, ये होता है। तो थीटा के बदले सैंतीस डिग्री नहीं लेते हैं, mu M g cos theta, ये फ्रिक्शन फोर्स हो गया। इनटू डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ भाई? आप खुद सोचिए, चार एक पांच मीटर, सॉरी पांच मीटर पूरे डिस्प्लेसमेंट हुआ इसका, इनटू पांच प्लस हाफ के, पता नहीं है स्प्रिंग कांस्टेंट के ही तो निकालना है, लेकिन इसका कंप्रेशन कितना हुआ था जीरो पॉइंट टू मीटर से। देख लीजिए ज्यादा कुछ हमने किए हैं। अब वैल्यू पुट करते हैं, मास था दो के जी, अब वैल्यू पुट करना पड़ेगा, तो दो गुने दस और साइन सॉरी गुने पांच, और साइन सैंतीस का वैल्यू होता है जीरो पॉइंट कितना सिक्स होता है, इक्वल टू, इसीलिए म्यू का वैल्यू पहले निकालना पड़ा था। म्यू का वैल्यू देखिए जीरो पॉइंट फाइव निकल गया है, देख लीजिए म्यू का वैल्यू जो है जीरो पॉइंट फाइव निकल गया है, उसको ध्यान से समझ लीजिए। म्यू का वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव निकल गया है, जीरो पॉइंट फाइव दो गुने दस और कॉस सैंतीस का वैल्यू जीरो पॉइंट एट होता है, into zero point eight into five into five और प्लस हाफ, एक तो कट जाएगा जीरो पॉइंट टू, लिख देते हैं डायरेक्ट कटवाओ तो आगे छोड़िए, है ना, तो यहाँ हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू और के बच जाएगा। देख लीजिए ध्यान से समझ लीजिए बात को।
अब इधर गुना भाग कीजिएगा तो छह पच्चीस तीस यानी तीन दूनी छह यानी साठ इधर आ गया। माइनस इसको ला के इधर कर रहे हैं पहले, तो गुना भाग पहले कर लें तब ना माइनस करें। पांच दूनी दस, ये इसका कहानी छोड़ दीजिए, ये हो गया आठ पच्चीस चालीस, इधर घटा दिया ला करके, और ये हो गया आपको जीरो पॉइंट जीरो टू के आ गया, इसलिए के बराबर हो जाएगा बीस बटा जीरो पॉइंट जीरो टू, मतलब एक हजार न्यूटन पर मीटर आपका आ गया क्या स्प्रिंग कांस्टेंट। इसके बाद भी आप लोग को लगता है कि कोई कष्ट है तो हमसे पूछ सकते हैं, हम तो आप ही के लिए खड़े हैं सुबह से लेके अभी तक। जो भी कष्ट हो पूछ सकते हैं। चलिए 48 नंबर, 48 नंबर की बात कीजिए, ठीक है। तो 48 नंबर में देखिए क्या कहले हैं, यह लीजिए, तो हम कहाँ कम है, एक वो ऐसे सिस्टम लगा दिया है ऐसे लंबा सा, यहाँ एक वो स्प्रिंग है और ये ब्लॉक है। कहता है ना इस स्प्रिंग को दबा दिया है पहले, इधर जो कंप्रेस किया है एक्स वो दिया हुआ है पांच सेंटीमीटर से, कितना सेंटीमीटर से कंप्रेस कर दिया, पांच सेंटीमीटर से स्प्रिंग को। मास ऑफ ब्लॉक जो है, इसका जो मास है वो दिया हुआ है आपका हंड्रेड ग्राम, मानी जीरो पॉइंट वन के जी ऐसा दिया है। स्प्रिंग कांस्टेंट दिया है हंड्रेड, के का वैल्यू जो दिया हुआ है आपका हंड्रेड न्यूटन पर मीटर दिया हुआ स्प्रिंग कांस्टेंट क्वेश्चन में। When release block hit horizontally where it hit the ground, मतलब ये दो मीटर ऊपर है, या स्प्रिंग जो है ये दो मीटर यहां से ऊपर है, तो कहता है ब्लॉक को स्प्रिंग में दबा के छोड़ देंगे तो स्प्रिंग धक्का देगा, तो इसका आ जाएगा काइनेटिक एनर्जी, क्या आ जाएगा काइनेटिक एनर्जी, तो यहां से कुछ तो वेलोसिटी आएगा। अब, अब वो कहाँ गिरेगा, तो कहता है एक्स आप निकाल के बताइए कि आपका क्या होगा। ये सो इजी प्रॉब्लम। देखिए आप लोग को याद नहीं रहता है, लेकिन पिछले क्लास में वो चीज बताए थे। कितने लोग को याद है कि स्प्रिंग को कंप्रेस करके छोड़ेंगे तो वेलोसिटी कितना होगा? नहीं, नहीं याद है, कोई बात नहीं, प्रूफ कर देते हैं फिर से बाई कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से, बाई कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से प्रूफ कर देते हैं फिर से दोबारा, टेंशन मत लीजिए। आप बताइए जब इसको कंप्रेस करके पकड़ ले होंगे तो एक्सट्रीम पोजीशन पर होंगे, कंप्रेस करके पकड़ ले होगा। जैसे ही यहाँ मीन पर आया हुआ है, इस पर स्प्रिंग बंधा हुआ नहीं है, बंधा हुआ नहीं था, जस्ट टच करके था। तो जैसे ही मीन पोजीशन पर आएगा तो स्प्रिंग का एलोंगेशन खत्म, आई गेन कर लेगा वेलोसिटी। यानी total mechanical energy at mean position से ब्लॉक अलग हो जाएगा। और total mechanical energy at extreme position, extreme मतलब जहाँ से दबैले थे। तो देखिए जब मीन मीन पर आएगा तो एलोंगेशन खत्म, इसलिए हाफ़ के ज़ीरो का स्क्वायर खत्म यहाँ पर, और यहाँ पर सिर्फ़ काइनेटिक बचेगा half M V square block का। और यहाँ पर देखिए क्या होगा, जब एक्सट्रीम पर दबैले थे तो स्पीड ज़ीरो था, हाफ़ एम ज़ीरो का स्क्वायर, और डबल था तो स्प्रिंग में एनर्जी था हाफ़ के एक्स स्क्वायर। तो देखिए ये तो दोनों ज़ीरो ज़ीरो है, हाफ़ हाफ़ कट गया, आपका M V square equal to बच गया के एक्स स्क्वायर। तब वेलोसिटी जो होगा उस पोजीशन का फार्मूला के यार रूप में याद कर लीजिएगा, वेलोसिटी इक्वल टू होगा एक्स बाहर अंडर रूट में चला जाएगा के बाई एम। फार्मूला ये सब याद होने से ना मजा आ जाता है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में, इसलिए थोड़ा बहुत तो याद करना ही पड़ेगा। अब वैल्यू पुट कर देते हैं, एक्स पांच सेंटीमीटर था तो पांच बटा सौ लिख दीजिए मीटर में, और ये था सौ के का वैल्यू। अब मास जो है जीरो पॉइंट वन है, कितना है जीरो पॉइंट वन है, देख लीजिए ध्यान से, इसलिए ये हजार हो जाएगा। तो देखिए हम एक बात बताते हैं, भी बराबर हो जाएगा पांच बटा सौ तो ये रहबे करेगा, और into ten root ten हो जाएगा, ये देख लीजिए ध्यान से। तो इसको कटवा दीजिए, जीरो पॉइंट फाइव हो गया, और इंटू टेन रूट टेन हो गया। चलिए वेलोसिटी यहाँ से आ गया आपको कितना, zero point five under root ten, रहने दीजिए इसको इसी तरह से। अब कहता है रेंज, तो रेंज का फॉर्मूला तो आपको पहले से पता है, नहीं पता है तो आज भी तो बताए थे U under root two H by G, है ना। तो x बराबर यू, यू का value zero point five under root ten, और ये है under root two H by G, तो two into two by ten, तो अंडर रूट अंडर रूट गायब, और दो दूनी चार कितना आएगा बाहर, तो दो आएगा। एक्स बराबर हो गया zero point five into two बराबर एक मीटर, फिर आंसर वही आ गया, लीजिए। और कोई टेंशन है तो हमको बतला ही दीजिए फट से, है ना। और अगर कोई कष्ट है तो फट से बतला ही दीजिए, क्योंकि आज वर्क पावर एनर्जी इंड हो रहा है और आप लोग देख लिए होंगे मेरा कमाल, क्वेश्चन कितना आसान होता है, है ना। भले आप लोग को बहुत कष्ट पहुंचा रहा होगा, लेकिन हाँ दो तीन बार प्रैक्टिस कीजिए तो मेरे जैसे आप भी तेज हो जाइएगा। प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा, कोई उपाय नहीं है। डाउट पूछिए, किन्हीं को कुछ पूछना है आगे पीछे तो आप बोल सकते हैं, क्योंकि क्लास एंड होने जा रहा है। बहुत देर पढ़ा दी, दो ढाई तीन घंटा।